तोड़ा बहुत बहुत स्वागत है। एक बड़ा इंपॉर्टन्ट पैट किसी भी कल्चर दा किसी भी सिवलाइजेशन दा हैगा उस दे आर्ट थे उस दा लिटरेचर। उन असी वेखिये जिरे बोस्टली साड़ा अर्बन यूथ है। असी डॉस्टोवस्की पड़े आया है, असी वूड हाउस पड़े आया है, असी आयन रांड पड़े है। पड़ किसी भी पंजाबी राइटर दी अगर गल करिये, तो मेरे जहन विच कोई भी पंजाबी राइटर एदा नहीं आनदा जिस दी में किताब Growing Up पड़ी होए। उद्धा ही, कोई भी पंजाबी आर्टिस्ट दी अगर अपा गल करिये, थ्रूआउट हिस्ट्री ते ओ इनी जल्दी जहन विच नहीं आनदा, क्योंकि साधी कम्यूनिटी ने इन आर्ट्स दे जिना काम करना सानू चाहिदा उना नहीं किता। एक आम सरकारा नहीं कर दिया, तुसी इना मुलकां विच भी वेखो, फाउंडेशन है गिया, फैमिली दी फाउंडेशन्स, इंडिविजुल्स, कम्यूनिटी दी फाउंडेशन्स है गिया, ट्रस्स है गिया, जो आर्ट नू प्रमोट कर दें, म्यूजियम से लांदें, ल जान दे आ, जननू फाइबर ओव फाइबर ओप्टिक्स क्या जान दे, जेडी आज दुनिया विच चेली कम्यकेशन है, और कंप्यूटेस declared कम्यक हें बर्णें है अै, वे विक बहुत एहम रोल जड़ा है, वो फाइबर ओप्टिक्स प्ले करता है, और उस फईबर एक foundation शुरू किती सी, the Sikh foundation, इस foundation दे जड़े main goals न, ओ सिख history, सिख culture नो promote करना, preserve करना, सामने लाके आना, एक foundation कई किसम दे काम कर दी है, एक publications कर दी है, एक art exhibitions कर दी है, इस वेले, कालिफोर्निया दे सेंटा क्लारा शेहर वेच, ट्राइटन एच एक exhibition न, रन किता जा रहे है, इस foundation दे द्वारा, गुरु नानत देव दे, 550th birth anniversary ते, इस anniversary, इस exhibition, जिस दे नाम, expressions of divinity है, इस बिंग रन आद दे ट्राइटन मुजियम इन सेंटा क्लारा, आज असी तौनू इस museum विच लेके चलांगे, और तौनू ए exhibition दिखांगे, और उस तुबाद, असी सोनिया तामी जिना गल करंगे, जो की इस foundation दे executive हैगे, उनानाल असी गल करंगे, इस exhibition दे बारे और सिख आर्ट्स दे बारे ज, तौसी वेखते रो, दो वेफोवर्ड और असी तौनू होन लेके चल देया, सैंटा क्लारा तौ दे ट्राइटन मुजियम उफ आट फौर एक्स्प्रेशन दे डिविनिटी, तौडे सार्यां दे से योगनाल, सिख फांडेशन दे दे विच ट्राइटन मुजियम विच नवेंबर तिन तरीक तक चलेगी, एस प्रदर्शनी दे खासियत ए है कि एहे अमेरिका दे विच मॉडन सेख आट दी पहली मुजियम एग्जबेट है, एस प्रदर्शनी दा मकसद, गुरु नानक दी पंच सौ पंजावी जनम सालग इस प्रदर्शनी दे नौ कलाकारा नो बहुत इंस्पायर कर दी है एस प्रदर्शनी दे विच साड़े नौ कलाकार हन, इंडिया तो चार अर्पना कौर, दे विंदर सिंग, सुमीत सिंग, दे शोबा सिंग अर्पना कौर जी दियां तस्वीरां, बाबा नानक नो एक विजिनरी, दूर दी सोच रखन वाले, ते एक रिफॉर्मेस्ट, जो की समाज नो सही दिशावा लेके जान दे हन, दर्शान दिया हन देविंदर सिंग जी ने बारा मा दी रचना जो बाबा नानक ने गुरु गरंद साब दे विच वी शामिल है, ओस नो लेके बारा खूबसूरत तस्वीरां पेंटिंग्स बनाया हन शोबा सिंग जीनू मैं समझ दी हां की अपने कम्यूनिटी दे बच्चे बच्चे ने उना दिया तस्वीरां विखिया हन, उना दा कम काफी सारें लेई, साड़े लेई, सिक आर्ट दे विच एंट्री पॉइंट है, जित्वों असी अगे अपनी खोज शुरू कर दे हन, उस्तो इलावा, कैनड़ा दी कीरत कौर दी अपतस्वीरां, बाबा नानक दे रंगां विच लीन हन, बहुत ही खूबसूरत हन, ते सब तो जादा खुशी मैनु एस काल दी है, की बे एरिया दे, चार लोकल आर्टिस भी एस प्रदशनी विच अपना कम लाय हन, उना विच रूपी कलोटी जो सैन होजे तो हन, तानिया मोमी लॉस आल्टोस तो, रूपी टट ओकलंड तो, ते सरबजीत सिंग जो की सैंटा कलारा देने वासी हन, इना ने अप गुरुनानक दी सिख्या नो अपनी कंटेंपररी आइडेंटिटीज दे रहीं दर्शाया है, मैं नो य सखियां समेथ, जुरूर टाइम कड के म्यूजियम नो विजिट करो, म्यूजियम दे विच फ्री एंट्री है, कोई टिकेट नहीं है, ते एही ग्यारा वजे तो लेके, पंज वजे तक, रोजाना, मंडे नो बंध होंदा है, म्यूजियम खुला है, एग्जबेशन अगस् कती नो खुली सीगी, ते दो मीने चलूगी, नवेंबर तिन तक एदा आखरी दिन है, सिख फाउंडेशन ने पिछले पंजास सालां विच सत एग्जिबेशन पहला ला चुके हाँ सी, ए सारियां एग्जिबेशन क्लासिकल सिख आर्ट दियां, जो की अठार्मी सदी, उन साधी हमेशा ही कोशिश है कि जादा तो जादा दुनिया नो पॉंचे यह लोग की आखे वेखन, साधी कम्यूटी भी देखे क्योंकि साधी कम्यूटी दे विच वी आठ हाले ओस मिकामते नहीं है, जना होना चाहिँदा, क्योंकि मैं समझती हाँ कि हर एक कम्यूटी दे, जो उना दी वोईस है, उना दी फेस है, वो साड़े आर्टिस्ट है, चाहे उहो फिल्म प्रोडक्शन दे विच ने, चाहे उहो किताबां लिख दे हन, म्यूजिक बना दे हन, डांसिंग चने, या पेंटिंग चने, उना ने ही साड़ी कम्यूनिटी दी आवाज दुनिया तक पहुंचानी है, तो इस करके, तो आड़े सारे आंदा सयोग बहुत ही क्रिटिकल है, बाकी जेडियां साडियां एग्जिबिट्स लग चुकिया हन, ओ हो लंडन दे, विक्तोरिया अलबर्ट मुजियम दे विच, 1999 विच लगी सी, शुरुवात होई सिगी सान फ्रंसिस्को दे विच, एशियन आट मुजियम दे विच, 1991 विच, जदो एग्जबिट्स प्लेंडर्स अपन्जाब लगी सान, ओस्तो बाद दो हजार तिन दे मुजियम दे विच, इस्टाबलिश किती गई, तुसी जो भी बे एरिया चरेंदे हों या जदो तुसी विजट करों, तुसी ज़रूर एशियन आट मुजियम दे विच जाके सिख कलाकरितियां वेख साकने हों, उथे महराजा रंजीत सिंग दी रिंग शामिल है, जीदे नालो जिनने भी ऑफिशल फर्मान सी उननों सील कार दे सान, एक एह जया हलमेट है, जो लडाई दा हलमेट सीजी जी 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 विच जुड़े दी जगा बनी होई है, तुसी जुड़े दी जगा बनी होई है, यह सब कलाकरितियां जदो सादे बच्चे वेख दे हन, एह मु जिनर सिंकापने, I am a trustee of the Sikh Foundation. Today we're gathered in the Triton Museum and we're showing the Sikh Foundation art collection here till November 3rd, 2019. I am an art collector as well as an art-enjoyment-oriented individual and I've come to the Triton Museum to share the experiences on the 550th anniversary of Gruen Nanak's birthday. I'm happy to show one of my pieces, Nanak and Bleeding, which was inspired by myself and my grandfather who had shown me the true path of the Sikh religion. The art told a story to me and I enjoyed it tremendously. My father, who is one of the famous art collectors in California and known globally, and in this piece what we're showing is the turmoil in the world as Nanak, whose eyes are looking straight at you, shows the potential extinction of animals, the war between the human race, and his meditative philosophy as he traveled thousands of miles throughout the world. I'm happy to also share numerous paintings here, all coming from Arnapurna Corps, and her legacy stems from New Delhi, India. So with that being said, I would only like to say that I hope all of you can enjoy this art. Come to the Triton Museum. We have showings also at the V&A Museum in London. We also have just opened up a showing in Montreal, and of course our flagship is at the Asian Art Museum in San Francisco. We look forward to seeing all of you in our venues soon, and you can check us at www.seekfoundation.org to gather information on our upcoming shows. Thank you very much. Thank you very much. Thank you तो आजकाल दी कला चे दर्शाई नी जान दी ते जिडी कला चे दर्शाई गई सी, वो सी मिनिश्यर पेंटिंग तो मेरे लिए ज़ूरी हो गया कि मैं ए स्टाइल सिखां ते सिखर नी इन्डिया था नहीं जाना पिया पर मैं लंडन तो तो ती ट्रेनिंग लगी अब मिनू तो इदी कला दे बीज उत्थों आंदे ने तो मैं ना कि इस कला नो प्रिजर्व का रही है ताकि अगे जागे जनरेशन नो पता लगे के इक कला है किसी पर मैं इवी चौनिया के विच विच जेडियां सादे कम्यूटी विच इन्यां सोशल ते पिलिटिकल अपीवल्स कला विच अइन्सिदेंश दा जमें के 1947 partition यहां फिर 84 जहां फिर इम्मिक्रेशन जरी के मैस इम्मिक्रेशन हुए है पंजाब तो बार इना इंसिदेंस दा जिकर कला विच का टाया सो मैं जरूर कोशिश कर दियां के जो एफ प्राना या एंटीग स्टाइल है उनान भी वी स्टोरी साध्डावी साध्निया स्ट्रॉगल्स इस कला वच दर्साई जा रही आने सो एज पेंटर मेरी खुश्प किस्मती है कि मैं अपनी कला चे हिस्ट्री एस वैल एज जो आजदे इशू ने अजदे मुद्दे ने साध्डे पुलिटिकल मुद्दे वी ने ओ भी मैं फेश कर सका मिननू लागदा कि एपर दर्शनी लानी जुरूरी बच्चियां ले वी है है साध्डे जर्डी काम कर दे और ताम ौनच ले ने काम कर दें ले झार क्डिया ऊनलिव जुरिया पर शाध्य बजूर्गां ले वी जरूरी है क्योंकि जरी प्रदशनी साध्टी हिस्ट्री उर्ड़ूर्ट्रै आज़कर वेय फ्लाइफ नो दर्शाएगी और दशनी सानो इकता मान देगी अपने कल्चर उपर जो वसी हां उस चीज ते मान आएगा ते ए मान सब ली हल्दी है मैं कवांगी सारे ले जरूरी है जड़ी मजीड जनरेशन तुसी लेलो नाले एक तरीके तो मैंनो लगदे जड़ी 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 तो पर दशनी तरह तो जड़ी जनरेशन काप असी पांदे यां कुल्चर ली हिस्टोरिकली सा डे जनरेशन काप गट थोड़ा बहुत ते जदो पर दशनी विच आठ भी बहुत तरह ना होवे इक तरह नहीं बहुत नो आटिस्ट एस पर दशनी चे ने हार एक आपनी अरे जगा तो जड़ी आपनी तो न्यॉर्च चे अटो जड़ी बहुत ने हो रही है और जगा तो ओ चीज ना ड़ेट कर पाने है कुछ ना कुछ ना कुछ बबबेगा ज़ूर्ण तामें चौवांगी के ए परदशनी अगे वी बदे और इस चे और जगामा चे जड़ी आप आप इस चीज तो इंस्पार होके अगे बदन ते इना चीजान नू पॉसिबल वनान अजदे यूथ लिए पर आजदे जड़े कामकार कारे पेरंस ने ते जड़े सादे वड़े वी ने उनना रस्ते वी मैं कहनी है की सोनिया दामी जी ने बहुत अच्छा काम किता इस एग्जिबिशन नू लियान वास ते ट्राइटन मुजियम ते असी नौ आर्टिस ना दे ना लाया हैं इस इस बने अमाजिग वर्ग, अमाजिग, हार्ड वर्ग, शी पुर्ट थरू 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 आज ना नावल पिला गराब ते हो बड़े बड़े नावलो ना लिखे ने लिखे ने मेरी अवड़ी सिस्टर ने आर्ट कीता है पर मैं नू अपने अंदर बच्पन थी बहुत शौक सी गा थादर नो बच्पन चसी देखना सारे राइटर ना ने शरी बढ़ बड़ाद क प्रफेसर जोट सिंह, मेरे टीचर सान, स्टी ठाकुर सिंह, तेकरपाल सिंह, बच्पमच अनुट सारे ने इन परसें मेरे फादर दे होनकर के, अनुट सिंह, बच्पमन तो मैं कर दो मेरे अंदर आट पादा होए, मैं इंपावर कर दी वोमन, मेरे बड़ा बड़ा सब्जेक्ट है गए, वोमन हुड इन इच औरतां बैठी हैं जी सर्कल देविच, वो औरतां इरान चभी हो सदिया है, अफ्कानस्तान चो सदिया है, मैं कुछ सफें कर देख्तरां करे लाक सान चिखित अबस्क्ताल वे स्वड्रानों तो आन वे सिम्बले अपिनरे सम्बलाग DR. मैं थाष भता ऊ Espane alltid मैं बनाया सिल था इन परव्यत इनौ़िवानिव तो अपने वह अपन थे नोलिजबल थे दुनिया दखाई हैं तर फिच मैं जड़ी पैंटिंग नो बनानी है गया और अचे और अचेशा ओर अचेशा पर्बवर्मेंट देनी है उन्हों नहीं अभी अबिलिटी देनी है कि शीजिए फ्री ते इंद इस पैंटिंग में इस यह स्थी पंजाबी, हो पेंट पारोगोंगेंस पंड़ी श्वाटम्ध में सब्सक्रण्टाइब थार्ते आदेरे मैं अज तक था रर्समा कीता है, कि जद मैं पने ने पर देखिए ने कोलेग शाड़ा ऑन रट था जाना है , उना ने को जड़ अट ने कीता है, उना ने रर्ट नो सी growth करो, арrtt सlaw अंडरस्टन करो, कालेंडर आर्ट तो बार निकलो, आपने बहुत समय आपनों बहुत सादा ग्रू करो ताकि सुछ देखो की भार दुनिया की कर रही है, मैं क Gmail आपने की आर्ट नो बहुत कुछ सकhانदा है, आर्ट आनों र्मीयू देंदा है, आर्ट आनो कल्चर देंदा है, आर्ट बगार सी कुछ नहीं है गे, और पंजाबी कल्चर वरगी ते को एड़ी खुबसरत कल्चर की तो नहीं मिल सकती है। आर्ट आर्ट वरगी तो नहीं मिल सकता है। कि अपता दे जा रहाई आ नो को अभाँ यहां जा गाला तो फाल नो आपवार कॉसापन गाल की पैंटिंग तेस्ट की परिवार देविच मैंना सुनिया सिके मेरे एक नाना जी जड़े चोटे ब्रदर सी, ओ मैं ओ कॉलेज अफ आर्ट तो पड़े सी, ओ भी आर्टिस्ट होंदे से के, मैं भी जीन्स विच विच वेगा, बट हो और तो कोई नहीं सिका, तो मैं शुरू दे कर दी परिया है, मैं पड़ांदी भी रही है, लोकल एथे, स्कूल लांच, तो आर्ट शुरू तो रिया, इस लाइक ऑ और ऑ्चिजन फो मी, हां जी मैं इथे, वैसे लोकल एसे करके, इन्करेज करन ली बच्चेयानू, मैं लोकल एथे, कर दी भी रही है, आर्ट सिखांदी रही है, फ्री ज़िए आर्ट सिखांदी भी, इंस लाइख और यूजे, यूजड़ा एक लुट्रे खथांदी रही है, ज़िए ने आर्ट सिखांदी ठूम, यूजे और ऐथे, आर्ट सिखांदी थांदी प्राइख यूजे पृसी एन भाट सूंग है ज़िए ए बरी गुज़ांदी इंपॉर्टन हागा साड़ी लाइफ दा अजी है मेरी वेबसाइट हागी बड़ी ड़ी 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 आर्ट अवसरवजी सिंग ते ओधे मैं तुसी देखोगे कि मैं आव आद की कमेमरेटिव सीरीज बनाईयाने छे है गियाने जिदिज के मैसेज है का गुरुनानक जीदा एहागा एक कौंकार बनेयादा के उन्हाने एक बनाया जोड़के भी दर इस एक रेस है कि अविमन दो तेक मैं आवनाईया के जडिके एक्वालिटी लिए बिलीव कर देने बाबाजी ते ओ सारा मैसेज है कि भी सारी दुनिया जजाए सारी काउम चीवी ते बार वी सारे सम्झें इंपॉर्ट किना है गाए So, hi, my name is Jill Myers and I'm the Executive Director here at the Triton Museum of Art and we're honored to have this show, Expressions of Divinity, here at the Museum and it's been a wonderful partnership with the SICK Foundation and we have wonderful artists that have come out to show their work here, their local artists that are working as well as the artists that we have from the Foundation. So, we're really pleased about, very pleased to be able to partner with the Foundation and have a wonderful opportunity to bring different communities together Part of what the Triton Museum does is to showcase different community, different groups within our community and so people can learn and be educated and to share their stories and that way we learn about each other. When we come to some of the artists that relate to their heritage, they own their heritage and they own their heritage and they own their pride. So, this is why we have museums which are a very important for our culture and heritage and I understand the culture and heritage, I think it's very important to be able to understand our community because we are able to educate you and we are able to provide that and we are able to provide other people with their heritage है अपने आर्ट ते वेच उना नाल शेर कर सकते हैं जेडी वी अपनिया दिवारा हन चाहे लैंविज दी है चाहे रिलिजिन दी है कोई कास्ट दी है या कलर दी है वो सारी एस पेस ते विच आके तुट जा दिया है यह मैंनो इस गल्दा बहुत मान है कि अज पंजाबी कमिनिटी एक इंटरनाशनल कमिनिटी है असी प्राउट सिटिजन्स हां किन्या ही कंट्रीज दे अल ओवर दे वर्ल्ड टे अस मेरी इस कोशिश नो सिक फांडेशन दिये इस कोशिश नो सी सफल समझांगे जे तुसी अपने देखियो कि तुआ डे जडियां पब्लिक स्पेसेज हां तुआ डे जडे इंस्टिूशन हां कि ओहो सही माइने विच तुआ डे कम्मुनिटी नो रिफलेक्ट कार दे हां ति जे ओं कार दे हां तुसी साड़नल जरूर शेर करो पर जे नहीं कार दे ते एह साड़ी कोई मदद दी लोड होवे सिख फांडेशन नाल तुसी प्लीज संपर्क करो साड़ी वेबसाइट है सिख फांडेशन.org ते तुसी सानो थे एमेल कर साकते हो अट इन्फो एट सिख फांडेशन.org यह साड़ी फेस्बुक पेज ते यहां ट्विटर ते इंस्टर साड़ी वेबसाइट है साड़ी वेबसाइट है सिख फांडेशन दे एग्जेक्टिव डारेक्टर श्री सोनिया तामी जी नाल तोड़ा बहुत-बहुत स्वागत है और साड़ेनाल गल करन लेदा बहुत-बहुत शुक्रिया सोनिया जी सानू सब तु पहला तुसे इस फांडेशन दे बारेज कुछ दसो एक कद हों दी चाहिए है और की इस दे मेंड अब्जेक्टिव रहें हर्चोट सिख फांडेशन दी स्थापना डॉक्टर नरिंदर सिंग का पानी ने 1967 विच कालिफॉनिया दे पालवाल्टो शेहर विच गेती है पर तुसी जान दे हों की सिखान दा इतिहास नॉर्थ अमेरिका विच सौ साल तो भी उपर है पर आज दी तरीक विच वी सिख प्रेजन्स साधी युनिवर्सिटीज अमेरिकन म्यूजियम्स दे विच बहुत ही कट देखनों दी है सिख फांडेशन दा मकसद दे मिशन ऐस कमी नो पूरा करना है ते मैं समझ दिया की सिखान दे कला दे अध्यात्मिक रूप नो असी दुनिया दे सामने दर्शाना साधा मिशन है इस ते विच इछले पंजास सालाच सिख फांडेशन ने कई कामयाबिया हासल कितिया है जिख में मैं समझ दिया है कि अमेरिकन युनिवर्सिटी ऑफ कालिफॉर्णिया दे तिन कैंपसे विच उच्छ शिक्षा दिया चैर्स अफ सिख स्टाडी स्थापित हुई है पाउडेशन ने कुछ पंद्रा पॉब्लिकेशन जारी कितिया है जिना विच शामल है किताबान, नूस्पेपर जरनल्स ते तीचा तो मेरे दिल दे बहुत नेडे है ओ है कि दुनिया दे जडे मशूर म्यूजियम्स है उना विच सिख कला दिया प्रदर्शनिया लाया है सिख कला दिया प्रदर्शनिया लग चुकिया है जी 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 नहीं ए बहुत बड़ी एचीवमेंट है और बहुत वड़ी कमी है साधी कम्यूनिटी वेच सिख आर्ट्स नू लेके असी विर्शेदी गल सारे ही कर देन बट ओ विर्शा गाने बजाने तक पांगड़े प जी जी जड़ा बहुत ही इंपोर्टन्ट है किसी भी कल्चर लगी किसी भी सिविलिजेशन लगी ओसकर वाइल्ड केंदे सीगे की ओल आर्ट इस यूजलेस आई डोंट सिंक यू एग्री विद हैं तुसी सानु दस होगे वाई इस आर्ट इंपोर्टन्ट आर्ट इस यूजलेस पर एगल आर्टिस्ट नू कॉन दसे वो उना ने तरह करना है जो जो ऑसकर वाइल्डी सोच सी ओना भी सोच है पर मैं समझ दिया कि सिख हिस्ट्री दे पंच सो पंजास साल पुराने इतिहास वेच जी सिख कलादा एक बहुत ही महत्वकून ते उच् सीख क acála dtit दो करदे आंथे इदे शामिल हम थूब सूराद पेंटिंग्स ही नहीं अक्सर सी सोच दे कि कलापेंटिंगs तक सब्सक्रादा उना जान पार्षिष पैंटिंग्स हण पाकर ठीट के गृण्ध हण थजो लिखे ग्रण्थ हंघ आजे महाराजें सवाल हमेशा उजूर दे सिक्राज दे सिक्के शस्तर, फुल कारियां, स्कुल्प्चर्स एस सारियां सिक्ष कला दे विच शामिल हूं लिया है जी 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 एक किसे भी community लेगे खासकर सब्सक्राइब करेंगे है अधे विच आइडेंटिटी दा इशू अपना रहना है आज इमिग्रेंट सब्सक्राइब बच्चे हन उना दे मन वेचे सवाल हमेशा उजूज दे रहने की असी कौन हां सी साथा असी अमेरिकन ह हां सी सिख हां सी इंडिया नहां सो ए सवाल है ना नो हमेशा उना दे इर्दगिर्द रहने हां मैं देख्या है कि मेरे पर्सनल एक्सपीलियंस ते विच मेरा एक 17 साल दा बेटा है जदो भी ओं कोई मुजियूम विच गया है तस्वीर दिवार ते देखी जो की साड़ी हेरिटेज देनाल तालुक्त रखती होगे ओ एह जया मौका हुंदा है जदो बच्चा अपनी संस्कृती अपनी हेरिटेज नो बड़े ही मान देनाल अपनां दे हां एक एह जया स्ट्रॉंग नारेटि जी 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 अगर ऐसी सिख हिस्ट्री वेच आड़ी गल करिये इंग इन दे लास्ट वन सेंचुरी और इन दे लास्ट प्रबली 30-40 जी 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 जादा आटिस्ट्स दा सामने आना वेखिया है और अगर आप प्राने समिछ गल करिये जए जट सिख एमपाइर सेगी उसदी करिये तरवी कुछ प्रॉमिनेंट आर्टिस्स द्रिवारे साकुनी और गट दश्क्री ज्यूवरों समयंत दे लिए कि समयंताव गौन समयंत। पर असी ये भी देखते हैं कि कौम दे उते कई एह जे मौक्य आए गुरू साब गुरू गोबिन सिंग जी दे समय तो उस तो पहला वी जदो अनन्दपुर साब दा किला छड़े आती अपना जरा साजो समान लेके निकले सान हो उस सा नदी विच सारा वह गया जे उस तो बा सिखेट समय आया ओंड़ी और जी सिख आर्ट ले समझ सकते हैं क्योंकि और स्वेल बहुत ही कलाकृतियां दी प्राग्रेस हो जी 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 व्यूस पीरिदे विच कई आर्टिस्ट दी आसी नो जानते हां जिब बिशंच सींग हो गए ठाकर सिंग हो गए और यही नाइटीन कि एक बड़ी ही comprehensive बड़ी ही जबर्दस collection जेड़ी सिख foundation ने ही किती है किताब smithsonian institutional मिलके the book is called सिख आर्ट from the Kapani collection जिजे writer Paul Michael Taylor जी और Sonia Tamijian Sonia जी सानू इस किताब दे बारे दसोगे कुछ हाँ जी मैंनों सिख foundation दे नाल 11 साल समय हो गया नाल जोड़या नाल जी इस छोटे समय दे विच एक किताब एक मेरी बहुत ही मेरी दिल दे नेरे है इस काम इस ते उत्ते मेंनों काम करनदा मौका मिल्या मैं बहुत मान समझ दिया इस काल दा जी इस किताब दे विच कपानी हर एक चैप्टर वक्रे वक्रे एक्सपर्ट ने लिखिया है चाहे ओओ ऑथर हन या क्यूरेटर हन आर्ट हिस्टोरियन हन जिवें की फ्रांस ते डॉक्टर लाफॉंट ने उना ने महराजा रंजीत सिंग दे पीरियड बारे चैप्टर लिखिया है ते फिर यूसी सांटर प्रूस्तों डॉक्टर निर्वेकार सिंग ने उना ने गुरु साब दी पोर्ट्रेचर दे बारे स्टडी किती की शुरुआत तो लेके जड़ी अज तक उस ती प्रोग्रेस के में होई के में के में बदले आया केड़े-केड़े ओदे ट्रेंड जाए जिमें केड़े पेंटिंग है जो कि उना दे गुरु साब दे टाइम दी है कि है जी असी बड़ी स्ट्रॉंग ली रेकमेंड कर दे बोक बड़ी कॉंप्रियंसिव इस दे रिसर्च है गी है राइट फ्रॉं 1670 जिस तरह सोनिया जी ने दस्या कि गुरु साब दी पहली पेंटिंग इस दे दे आराउंड है और इट गोस तिल दे रिसेंट ताइम और हर समय दी गुरु साब दे पीरिट दी मारा रजी सिंग दी नाल इस देज एक हिस्टरी दी गई एक डिस्क्रिप्शन है कि ए पिचर जडिये किस ताइम नूब डिस्क्राइब कर दिये ते सोने जी किते किते विर कें वी गिट एहन उन दिस भॉक इस अवेलबल एंगे तुसी गूगल कर साकते हूं से कार्ट रूम कपानी कलेक्शन जी सिख फांडेशन दी वेबसाइट इच इच व्व्व्व सिख फांडेशन.org वी शॉप शॉप न तुसी और कार साकते हूं जी कोई वोट तवा एक की हुंदिया ने इंडिविजुल कलेक्शन दनाव देवर्क शॉप जेड़ा अपना सिख इतिहास ते विच जुमें मैं दस्या पहला भी कि कई आजे मौक्य आए जी ते विच जिनियां साधियां कला करेतियां सी ओ काफी साड़ा नुकसान होया एज़कॉम एज़कॉ इंडिविजुल्स जो दूर दर्शी ने विजनरी इंडिविजुल्स ही ओना ने कुछ पंजाग साल तो मैं समझ दियां इस पक्षों कामकारना शुरू किता जिवें की डॉक्टर कपानी नरिंदर सिंग कपानी ओना ने दुनिया दे अलाग अलाग हिस्सियां जो जित्थो उना नो जो भी सिक इतहास ती सिक हरिटेज दी कोई भी वस्तू किताब पेंटिंग टेक्स्टाइल कॉइन कुछ भी मिलिया उना ने हॉली हॉली उन उसनो कठा किता ए तन मानते तन देनाल कम उनाने लगा ता जदों कि इस विले कोई सिक आर्ट नो कुछ एक सब्जेक्ट नहीं समझ दा से तो शुरू कर रहे हैं तो डॉक्टर महल है कि इत्थे वी बेरिया दे रेजिडेंट हान वी ओना ने वी बहुत ही शांदार कलेक्शन त्यार किती है डॉक्टर खनूजा हन फीनिक्स दे विच ओना दी वी कलेक्शन बहुत ही शांदार है तो ओना ने फीनिक्स आर्ट म्यूजियम वेजिक ग्यालरी वी इस्टाब्लिश कर चुके हां ते आज कल प्रदर्शनी चल रही है होथे ते मैं समझ दिया एह जे इंडिविज्वल्स दे बदॉलत ही साठी कम्यूनिटी नो एह एहसास ह हुआ है कि साठी कल्चर दे विच इतिहास दे विच कला तक किना महत्वपून योगदान है सानों ते पिछले 550 साल एमें ली निकल गए जो दे विच बहुत काम होया ते उस उनों यादकार दे तो और ते पेश कार दे ते तुरू असी आपने आपनों भी एजुकेट कर द सकते हैं कि साड़ी कम्यूटी भी हिस्ट्री की है और इन इंडिविजूल्स दी जेड़ी कॉंट्रिबूशन है उस दा देन कम्यूटी का दिनी दे सकती सोन्या जी जेड़ी इसले प्रेजेट एग्जीबिशन चल दी पी है ट्राइटन अच उस दे बार इसानुदा सबच हाँ जी ए त्वाडे से योगनाल सिख फांडेशन थे ट्राइटन म्यूजियम एक कला प्रदर्शनी पार्टनर्शिप किती है जो की बे एरिया दे सांटा क्लारा शेहर विच नवेंबर दिन तक चलूगी जी एस प्रदर्शनी थी खासियत ए है कि ए है अमेरिकन म्यूजि आजिथा एस अमझते हैं लूजिए इस प्रदर्शनी था मकसत गुरु नानक साब दी बारे जानकारी सांजी करन दी ते होना दी पंच्सौ पंजामी साल्गिरा मनॉंदा एक वक्रा ही जी तरीका है जिसते थे थूरू इस आमेरिकन भीदिर यक्षिप्षट नेश्म दू प्रदर्शनी दे नौ कलाकाराणा नो इंस्पायर काती है ये कौन है नौ कलाकार और की इसक्श सभिस्क्राइब भा सलऴेदे नहीं है एदे विच साथे चार कलाकार इंडिया तो हन ओदे विच शामिल हन अर्पना कोर जो की दुनिया दे मशूर आर्टिस्ट हन ते उन्हें पेंटिंग्स बाबा नानक नो एक विजनरी ते रिफॉर्मिस ते तोर ते पेश कर दिया हन तो विंदर सिंग जी जो चंडिगर तो हन उना ने बाबा नानक भी लेखी दे विचों बारा मा नो लेके बारा खूबसूरत पेंटिंग्स बनाया हन जो की हर एक मा दे हर एक सीजन नो दर्शान दिया हन जी उस तो फिर उना दे बेटे हन सुमीत सिंग उना ने जनम साखी ट्रडिशन जड़ा हैगा अपना उस नो मॉडर्ण तरीके ना दर्शाया है जी शोपां सिंग जी जेडे मैं समझ दियां कि बच्चे बच्चे ने उना दियां बनाईयां तस्वीरां जरूर देखिया हों गयां कार कार दे विच प्रिंट्स अवैलेबल हन उना दी औरिजनल पेंटिंग जो उना ने बाबा नानक दी उना दे 500th बर्थ अनिवर्सरी दे बनाई सी ओवी इस प्रदर्शनी विच शामिल है ते इस तो अलावा कैनड़ा तो कीरत कौर उना दा काम गुरुनानक साब दे रंगां दे विच लीन है ते सब तो ज्यादा मिनो खुशी इस गल्दी है कि बे एरिया दे चार आर्ट गुरुनानक साब तो इंस्पायर होके अपनिया कंटेंप्रोरी आइडेंटिटी या अपने इस्टोरिकल इंसिदेंट्स होए ने जिमें बाबा नानक ने डर्टिवे उते मसला उठाया उना ने जो भी पॉलिटिकल कमेंट्री जिमें बाबर ना बानी दे विच किती है ग हरे कोई नो जो विस देखूगा प्रदर्शनी नो ज़रूर होना नो पसंद आऊगी असी सारी कम्यूनिटी नो अर्ज करांगे कि ए एग्जिबीशन जिस तरह सोनिया जी ने दसे है नवंबर तिन तक चलेगी प्रेजेंट्ली चल्दी पही है ट्राइटन मूजियम ऑफ संटा क्लारविच आगेश नो तू पंच तक खुला हून दा है मूजियम फूजे तूजे तू संडे तू जयारा बज़े तो लेके सवेरे चाहां जिस्ता सोने जी ने किया आसी रेकमेंड करांगे कि तुसी जरूर आप भी वेखो अपने जान पेचान वालेया नूँ होड़ कम्यूटीज वाले नूँ उतले लेके जाओँ अपने बचे लेके जाओँ बचें दी साइक उपर एचीज असर कर दिया है Sonia Ji, कोई पर्टीकुलर पेंटिंटिंग तुसी रेकमेंड करोगे, you must have some favorites. They are all beautiful. Whenever I go to the exhibit, it is overwhelming. It's emotional. अरपना कॉर जी दियाँ पेंटिंग्स था, बंदा सोच्दाई की देख दे रहो, इन्ने खुबसूरत रंग ने, इन्ने खुबसूरत उना दी सोची है. देविन सिंग जी दियाँ भी पेंटिंग्स थे कुछ जड़े नवेक अलाकारा ने उना विच एक तस्वीर मेरे माइंच ओन दी है, ओ है की रूपी टटी पेंटिंग जड़े विच ओन उना ने 1947 दा पार्टिशन इंडिया दा वखाया है. जो जड़ा समय सी ओदे अपनी कॉमेंटरी ते अपने भी कॉमेंट्स दिते हैं. मैंनों एक और उना दी तस्वीर हैगी है, कीरत कॉर दी जो की जनमसाखी ट्रडिशन ते दरपन है, ओ भी बहुत ही खूपसूरत है, मन्च रहन दी है. जो जड़ा सिंग जी तस पेंटिंग्स ता असी सारे जड़ा सी ओनों मतलब ओरिजिनल विच देख देया ते जो उसी प्रिंट करा विच लगये हुए ने जमीन आस्वां दा फरक है। सोन्या जी साड़नाल गल करनदा बहुत बहुत शुक्रिया, ए एग्जिबिशन और्गनाइज करनदा बहुत बहुत शुक्रिया और असी उमीद कर देयां कि साड़े कम्यूनिटी मेंबर्स वद वद उथे पहुंचांगे और इन पेंटिंग्स आ आनन्द लांगे। साड़नाल गल करनदा बहुत बहुत शुक्रिया, तोसी वेख देरो, दो वेख फावट।